हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शाकिब, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Shaquib Tech. आज के इस वीडियो में हम dahua के NVR को फर्स्ट टाइम कैसे सेटअप करते हैं, उसको फर्स्ट टाइम कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस तरह की और भी टेक्निकल वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने NVR को लैपटॉप के साथ लैन केबल या फिर ईथरनेट केबल के साथ कनेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपने NVR की आईपी को फाइंड करना है। NVR की आईपी को फाइंड आउट करने के लिए dahua का एक एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर है, जिसका नाम है कॉन्फ़िग टूल। अगर आपके लैपटॉप में इंस्टॉल है तो वेल एंड गुड, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे dahua के वेबसाइट से जाके वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे लैपटॉप के अंदर पहले से इंस्टॉल है, तो चलिए हम इस कॉन्फ़िग टूल एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। जैसे ही आप इस कॉन्फ़िग टूल को ओपन करेंगे और इसको हम यहाँ से रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर वन डिवाइस फाउंड करके आ गया है। जो NVR को हमने अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट किया है वो NVR जो हमारा है वो यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर हमारा NVR type है और मॉडल नंबर भी इसका दिया हुआ है D H I dash N V R four B zero four H C dash E, यानी हमारा जो ये NVR है वो फोर चैनल का है। आपको यहाँ मॉडल नंबर से वो भी पता चल जाएगा कि आपका NVR जो है वो कितने चैनल का है। उसके बाद जो हमारा NVR का जो डिफ़ॉल्ट आईपी एड्रेस है वो भी यहाँ पर शो करने लगा one ninety two dot one sixty eight one dot one zero eight हमारे NVR का मैक एड्रेस, उसका वर्जन, और यहाँ से एक देखिए वेब का ऑप्शन दिया हुआ है वेब लॉगिन का, यहाँ से आप क्लिक करके वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। अगर आपके पास कॉन्फ़िग टूल नहीं है, अगर आप सी पी प्लस का आपके पास आईपी फाइंडर टूल है, आईपी फाइंडर, तो आप उसके हेल्प से भी आप अपना काम कर सकते हैं। आप उसके हेल्प से भी आप अपना dahua के NVR का बाय डिफ़ॉल्ट आईपी एड्रेस पता कर सकते हैं। देखिए अभी हमने IP finder tool application open किया है। अगर हम इसको रिफ्रेश करते हैं यहाँ पर तो देखिए हमारा वन डिवाइस फाउंड जो हमारा NVR कनेक्ट है वो यहाँ पर आ चुका है। ये देखिए यहाँ पर हमारा टाइप और सेम उसका model number, IP address, MAC, version और ये सारी चीज़ आ गई। तो चलिए हम इस एप्लीकेशन को यहाँ ओपन करते हैं। हम आ जाते हैं फिर से जो dahua का हमारा जो कॉन्फ़िग, ये कॉन्फ़िग टूल है, क्योंकि अभी हम dahua के NVR की बात कर रहे हैं तो हम उसके एप्लीकेशन को यूज़ करके ही हम आपको बताएंगे। तो चलिए हम dahua के जो कॉन्फ़िग टूल है उसको फिर से ओपन कर लेते हैं। ये देखिए आप यहाँ पर देख रहे होंगे हमारा जो स्टेटस है वो अनइनिशियलाइज्ड शो कर रहा है। तो जब आप फर्स्ट टाइम किसी भी NVR को या फिर किसी भी कैमरे को सेटअप करते हैं या फिर किसी भी DVR को, तो उसे आपको इनिशियलाइज करना होता है। देन उसके बाद जाके आप अपने NVR को या फिर कैमरे को आप यूज़ कर पाते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले अपने NVR को इनिशियलाइज कर लेते हैं, फिर आगे उसके बाद आगे हम आपको और आगे की सेटिंग्स बताएंगे। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको जिस डिवाइस को, जिस NVR को आपने जो कनेक्ट कर रखा है उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे अभी हमने एक NVR कनेक्ट कर रखा है तो हम उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे।
जैसे ही इसको सेलेक्ट करने के बाद देखिए लेफ्ट टॉप के ऊपर एक ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है इनिशियलाइज का, तो आप जैसे ही इनिशियलाइज बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका एनवीआर इनिशियलाइज होना शुरू हो जाएगा। वैसे ही अगर सेम अगर हम आईपी फाइंडर टूल की बात करें तो आईपी फाइंडर टूल के अंदर भी वैसे ही कुछ प्रोसेस है इनिशियलाइज करने का। अगर आप आईपी फाइंडर टूल के हेल्प से अगर आप करते हैं तो आपको सिंपली यहाँ से डिवाइस को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर जो इनिशियलाइज का ऑप्शन दिया हुआ है ये लेफ्ट साइड बॉटम में दिया हुआ है। तो अलग-अलग सॉफ्टवेयर का अलग-अलग इंटरफेस होता है, तो बस सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि उसको कैसे इनिशियलाइज करते हैं, तो ऑप्शन कहीं भी रहे आप वहाँ से ढूंढ सकते हैं। तो चलिए हम इस आईपी फाइंडर टूल को यहाँ से क्लोज करते हैं और फिर से हम आ जाते हैं कॉन्फ़िग टूल के ऊपर और अपने एनवीआर को हम इनिशियलाइज करते हैं पहले। तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद इनिशियलाइज का जो दिया हुआ है बटन उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इनिशियलाइज के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए one device has not been initialize, ये कह रहा है आपका जो डिवाइस है वो इनिशियलाइज नहीं है। और फिर आपका वो डी, एन वी आर, फिर उसका मॉडल नंबर, ये सारा चीज़ आपको हो जाएगा। आप कंफर्म होने के बाद सिंपली नीचे, नीचे इनिशियलाइज का दिया हुआ है बटन, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा और यहाँ पर यूज़र नेम बाय डिफ़ॉल्ट हमने आपको बताया कि एडमिन ही होता है। और फिर यहाँ पे आपको बोल रहा है न्यू पासवर्ड, फिर उसके बाद कंफर्म पासवर्ड और ईमेल एड्रेस, ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको अपने और डिवाइस को आप, आपके एनवीआर को इनिशियलाइज करने के लिए ये सारा इन्फॉर्मेशन डालना होता है। तो यहाँ पर आपको अपने एनवीआर के लिए जो पासवर्ड है वो यहाँ पर सेट करना है। तो चलिए हम एक पासवर्ड सेट कर लेते हैं। यहाँ पर चलिए हम फिलहाल डाल देते हैं इसका password A D M I N admin at the rate one two three, हम फिलहाल के लिए इसको डाल दे रहे हैं। जैसे ही आप पासवर्ड डालेंगे तो यहाँ पर आपके पासवर्ड का जो स्ट्रेंथ होता है कि आपका पासवर्ड कितना स्ट्रॉन्ग है वो स्ट्रेंथ भी बताएगा, वीक, मीडियम, स्ट्रॉन्ग। तो अभी जो हमने पासवर्ड डाला है वो पासवर्ड मीडियम है। उसके बाद फिर नीचे जैसे ही आप आएंगे तो कंफर्म पासवर्ड, तो आपने जो ऊपर न्यू पासवर्ड के अंदर जो पासवर्ड डाला है सेम पासवर्ड आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर सेम पासवर्ड, अ, इसके अंदर इंटर कर दे रहे हैं, हमने सेम पासवर्ड डाल दिया। अ, उसके बाद यहाँ पे देखिए जहाँ पासवर्ड कहने के लिए कह रहा है use a password that has eight to thirty two characters, कह रहा है आप जो पासवर्ड इसके अंदर डालेंगे वो पासवर्ड का जो साइज़ है, लेंथ जो है वो एट से लेके थर्टी टू कैरेक्टर्स तक का, मिनिमम एट कैरेक्टर का होना चाहिए और वो मैक्सिमम आप थर्टी टू कैरेक्टर्स तक का डाल सकते हैं। फिर आगे ये कह रहा है it can be a combination of letters, numbers and symbols, और वो आप जो पासवर्ड डालेंगे वो लेटर, नंबर और जो स्पेशल कैरेक्टर होता है उसका you know, symbol जो होता है उसका मिक्स होना चाहिए। एंड then फिर उसके बाद कह रहा है आपको कि at least two kinds of them excluding single quote, double quote, colon, semi colon and connection symbol. बोला इन सारी चीज़ों के अलावा आप ऊपर का कोई दो यूज कर सकते हैं, या तो स्पेशल ये आपका नंबर और आप you know letter use कर सकते हैं और उसके बाद सिंबल्स, ये दोनों में से को कंबाइंड करके कॉम्बिनेशन करके आपको अपना पासवर्ड बनाना है।
सिर्फ ये आपको कोट का इस्तेमाल नहीं करना है, डबल कोट का इस्तेमाल नहीं करना है, कॉलन का इस्तेमाल नहीं करना है, सेमी कॉलन का और कनेक्शन सिंबल यानी एंड का, ये इन सारे सिंबल को छोड़ के आप कोई भी सिंबल यूज कर सकते हैं अपने पासवर्ड को क्रिएट करने के लिए। उसके बाद नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर ईमेल का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए ब्रैकेट में लिखा हुआ है क्लियरली, यहाँ पे लिख दिया हुआ है कि फॉर पासवर्ड रीसेट। अगर आप अपना फ्यूचर में पासवर्ड भूल जाते हैं तो पासवर्ड को रीसेट करने के लिए आप अगर यहाँ पर ईमेल आईडी डालते हैं तो आप उस ईमेल आईडी के हेल्प से बहुत ही आसानी से फ्यूचर में अगर आप अपने एनवीआर का पासवर्ड भूल भी जाते हैं तो वहाँ से उसको, अ, फाइंड आउट कर सकते हैं। वहाँ से आप उसको ईमेल, अ, आईडी के थ्रू, ईमेल एड्रेस के थ्रू आप उसको पासवर्ड को वहाँ से रिट्रीव कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम ईमेल आईडी डाल देते हैं। हम आपको भी रिकमेंड करेंगे कि आप email ID first time configure करते वक्त ज़रूर डालें, क्योंकि आप ईमेल डालेंगे तो जब भी कुछ आपका पासवर्ड मिस्टेक होएगा तो आप उसको वहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए हमने यहाँ से ईमेल आईडी डाल दिया। आप भी कोई अपना वैलिड ईमेल आईडी यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कह रहा है after you have set new password please set password again in search setting. ये कह रहा है कि एक बार आप पासवर्ड सेट करने के बाद आप इसको लॉगिन कर करके फिर से आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। उसके बाद देखिए हमने यहाँ पर ईमेल आईडी डाल दिया और फिर नीचे नेक्स्ट का दिया हुआ है बटन, आपको सिंपली नेक्स्ट के बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए हम नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको पूछ रहा है कि आ, कुछ आ रहा है ऑटो चेक फॉर अपडेट्स। अगर आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं तो जो भी कुछ अपडेट आएगा तो वो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। तो चलिए हम सिंपली इसको यहाँ पे ऐसे ही एज it is रहने देते हैं और सिंपली नीचे ओके का बटन है तो इसके ऊपर हम ओके कर देते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमारा जो है one device has been activated. अब जो ये हमारा एनवीआर है वो हमारा एक्टिवेट हो चुका है, इनिशियलाइज हो चुका है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हमारे एनवीआर के पास ये टिक का सिंबल लग चुका है और नीचे फिनिश का बटन दिया हुआ है तो हम इसको फिनिश करते हैं यहाँ से। अब हम इस एनवीआर को अब यूज कर सकते हैं। तो चलिए हमने जो इसका जो पासवर्ड डाला है उस पासवर्ड के हेल्प से, उस पासवर्ड के थ्रू हम इसको लॉगिन करके देखते हैं कि हमारा जो एनवीआर है वो लॉगिन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। लॉगिन करने के लिए दो ऑप्शन है। सबसे पहला तो आपके पास जो कॉन्फ़िग टूल है जिसके अंदर आपने कॉन्फ़िग टूल के आपका आईपी शो करता है, तो यहाँ पर एक वेब लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है। वेब लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आप अपने एनवीआर को लॉगिन कर सकते हैं। जैसे ही आप वेब लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो by default Internet Explorer open होता है और साथ ही साथ आपका जो एनवीआर का लॉगिन पेज है वो ओपन हो जाता है। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा, अगर आपको आईपी एड्रेस पता है, ये देखिए one ninety two dot one sixty eight dot one dot one zero eight, तो इस आईपी के हेल्प से इंटरनेट एक्सप्लोरर, गूगल क्रोम या फिर मोजिला फायरफॉक्स, इन तीनों के अंदर जाके कहीं पे भी आप अपने आईपी को, अ, उसके अंदर सर्च करेंगे तो आपका जो लॉगिन पेज है वहाँ से आप उसको अपने आईपी के थ्रू आप अपने एनवीआर को लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको सिंपली यहाँ वेब के ऊपर क्लिक करते हैं और अपने एनवीआर को लॉगिन करते हैं।
ये देखिए, हमने जैसे ही वेब के ऊपर क्लिक किया, हमारा इंटरनेट एक्सप्लोरर जो है वो ओपन हो गया और हमारा यहाँ पर एनवीआर का जो लॉगिन पेज है साथ ही साथ वो भी हमारा यहाँ पर ओपन हो गया। आप देख पा रहे होंगे हमारे स्क्रीन के ऊपर हमारा लॉगिन पेज जो है वो ओपन हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पर आपका जो यूज़र नेम है और अभी जस्ट आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया है उस पासवर्ड के हेल्प से आपके अपने एनवीआर को लॉगिन करना है। तो चलिए हम यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं। अभी जो हमने डाला था admin at the rate one two three. Password डालने के बाद अगर आप पासवर्ड को कंफर्म व्यू करना चाहते हैं तो यहाँ पर व्यू बटन दिया हुआ है, तो उसके हेल्प से आप उसको व्यू भी कर सकते हैं। उसके बाद नीचे टाइप का बटन दिया हुआ है, सिंपली टाइप के ऊपर जाके आपको टीसीपी सेलेक्ट करना है यहाँ पे। उसके बाद नीचे लैन का एक ऑप्शन है, लैन के ऊपर क्लिक करना है, लोकल एरिया नेटवर्क, और नीचे लॉगिन का बटन दिया हुआ है, तो सिंपली आपको लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करके आपको अपने एनवीआर को लॉगिन कर लेना है। तो ये देखिए, जैसे हमने लॉगिन के ऊपर क्लिक किया, हमारा जो एनवीआर है वो लॉगिन हो चुका है। यानी हमने जो कॉन्फ़िगर किया, सेटअप जो किया हमने, जो पासवर्ड वगैरह वो सब कुछ परफेक्ट है और उसके हेल्प से हमारा जो एनवीआर है उस पासवर्ड के थ्रू यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। अगर फर्दर आप चाहते हैं, जब आपका फर्स्ट टाइम you know laptop के ऊपर आपका एनवीआर लॉगिन होगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। और जितने भी सारे आपको ऑप्शंस हैं, ये टॉप के ऊपर सारे ऑप्शंस, सारे सेटिंग्स आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आपने जो पासवर्ड फर्स्ट टाइम सेटअप किया है उसको पासवर्ड को आपको अपग्रेड करना है या फिर पासवर्ड चेंज करना है, तो सिंपली यहाँ पर देखिए ऊपर में राइट टॉप पे सेटअप का ऑप्शन दिया हुआ है। सेटअप के अंदर आप जाएंगे तो सेटअप के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का पेज खुलेगा और लेफ्ट साइड में आपको बहुत सारी ऑप्शंस, चार पांच ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें सबसे लास्ट का ऑप्शन एक सिस्टम का दिया हुआ है, तो आपको सिस्टम के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप सिस्टम के ऊपर क्लिक करेंगे बहुत सारे ऑप्शंस खुलकर आएगा, जिसमें यहाँ पर देखिए तीसरा ऑप्शन अकाउंट का है, तो आप सिंपली अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का पेज ओपन होएगा और यहाँ पर आके आप अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, ये देखिए मॉडिफाई का एक ऑप्शन दिया हुआ है पेंसिल का, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूछ रहा है, ये देखिए एक ऑप्शन दे रहा है मॉडिफाई पासवर्ड का, तो सिंपली आपको मॉडिफाई पासवर्ड के ऊपर क्लिक करना है। ये देखिए, और आपका जो ओल्ड पासवर्ड है तो वो ओल्ड पासवर्ड आपको डालना है, फिर न्यू पासवर्ड एंड then फिर कंफर्म पासवर्ड के ऊपर आप क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इसको एक बार पासवर्ड को अपग्रेड कर लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर ओल्ड पासवर्ड डाल देते हैं admin at the rate one two three, और फिर से हम नया पासवर्ड डालते हैं एंड ये हमने पासवर्ड डाल दिया है। पासवर्ड डालने के बाद अगर आप व्यू करना चाहते हैं यहाँ से तो आप व्यू कर सकते हैं, यहाँ व्यू बटन दिया हुआ है। फिर से यहाँ पर जो आपका पासवर्ड का स्ट्रेंथ शो कर रहा है कि आपका पासवर्ड जो आपने डाला है लो है या मिडिल है या हाई है, तो हमारा जो है मिडिल है। और फिर नीचे सेम पासवर्ड कंफर्म पासवर्ड के अंदर आपको डाल देना है।
तो चलिए हमने सेम पासवर्ड नीचे डाल दिया। यहाँ पर ईमेल आईडी है हमारा ईमेल एड्रेस, अगर आप अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपना ईमेल एड्रेस भी अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ देखिए नीचे ओके का बटन दिया हुआ है, आपको ओके के बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। ये देखिए जैसे ओके के ऊपर किया, सक्सेसफुली मॉडिफाई द पासवर्ड, हमारा जो पासवर्ड है वो चेंज हो चुका है। तो आप इस तरह से करके जितनी टाइम्स आप चाहें तो आप अपने पासवर्ड को एनवीआर को चेंज कर सकते हैं। और हम आपको रिकमेंड करेंगे टाइम टू टाइम आप अपने जो एनवीआर है या फिर आपका डीवीआर है उसके पासवर्ड को चेंज करते रहें। आई होप ये वीडियो हमने आपको बताया, ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, ये सारी सेटिंग्स आपको समझ में आई होगी। आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।